Hello guys, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ south Indian special idli sambhar recipe. तो आइए शुरू करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए वन टीस्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून काली राई या काली सरसों, जीरा, नमक, वन टेबलस्पून sambhar मसाला, दो साबुत लाल मिर्च, एक चुटकी हींग, एक से डेढ़ इंच अदरक, दो हरी मिर्च, टू टेबलस्पून इमली पानी, एक कप अरहर दाल, इसे मैंने साफ़ कर लिया है, लौकी, पंपकिन कट किए हुए, प्याज, इसे भी मैंने कट कर लिया है, एक कप मूंगफली और करी पत्ते। idli का बैटर बनाने के लिए एक कप उड़द दाल, दो कप चावल को चार से पाँच घंटे तक पानी में भिगोकर उसकी पेस्ट बना लें और ओवरनाइट इसे फॉर्मेंट होने के लिए छोड़ दें ताकि हमारी idli स्पंजी बने और उसमें साउथ इंडियन जैसा खट्टापन फ्लेवर आ पाए। अब हम इस बैटर में ऐड करेंगे वन टेबलस्पून नमक और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। हमारी idli की बैटर बिल्कुल रेडी है। अब हम प्रेशर कुकर में ऐड करेंगे दाल, दो से तीन कप पानी, हाफ टेबलस्पून नमक, हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर और इसे दो से तीन सीटी तक पकाएँगे। अब हम एक पैन में ऐड करेंगे मूंगफली और इसे लो फ्लेम पर पाँच से सात मिनट तक भूनेंगे। पाँच से सात मिनट हो चुके हैं, हमारी मूंगफली बिल्कुल भुन चुकी है। अब इसे हम मिक्सी जार में ऐड करेंगे। साथ में ऐड करेंगे हरी मिर्च और अदरक और इसकी हम पेस्ट बना लेंगे। तो हमारा पेस्ट बिल्कुल रेडी है। अब इसमें हम ऐड करेंगे वन टीस्पून नमक और इसमें हम अब तड़का लगाएँगे। उसके लिए हम लेंगे एक तड़का पैन। इसमें ऐड करेंगे वन टेबलस्पून ऑयल, काली सरसों या काली राई, करी पत्ते और इसे पकने देंगे और हम ऐड करेंगे हमारी chutney पर। chutney बिल्कुल रेडी हो चुकी है। यहाँ हमारी दाल भी पक चुकी है। इसमें हम ऐड करेंगे कटे हुए प्याज, लौकी, पंपकिन, sambhar मसाला, नमक, कड़ी पत्ते, एक कप पानी और इसे मीडियम फ्लेम पर दो से तीन सीटी तक पकाएँगे।
दो से तीन सीटी लग चुके हैं। अब हमारी sambhar पक चुकी है। इसमें हम अब ऐड करेंगे इमली का पानी। इसे दो से तीन मिनट तक पका लेंगे। अब हमारी sambhar रेडी हो चुकी है। अब हम इसमें लगाएँगे तड़का। तड़का पैन में ऐड करेंगे हम वन टेबलस्पून ऑयल, जीरा, लाल मिर्च, काली राई, कड़ी पत्ते और एक चुटकी हींग। इसे अच्छी तरह से पका लेंगे और हम ऐड करेंगे हमारे sambhar में। तो sambhar सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब हम idli तैयार करेंगे। इसके लिए हम लेंगे एक प्रेशर कुकर में थोड़ा सा पानी। अब हम idli स्टैंड में थोड़े से ऑयल लगा लेंगे। इसमें ऐड करेंगे हम idli का बैटर। हमारा स्टैंड तैयार हो चुका है। अब हम ऐड करेंगे इसे प्रेशर कुकर में स्टीम करने के लिए। प्रेशर कुकर की सीटी हटा लें और इसे 10 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर स्टीम करेंगे। 10 मिनट हो चुके हैं, हमारी idli बिल्कुल रेडी है। विद स्पून हम इस तरह से idli को निकाल लेंगे। तो हमारे पास रेडी है बिल्कुल tasty और softidli. इसे गर्मा गर्म sambhar और chutney के साथ सर्व करें। तो गाइस, कैसी लगी आपको ये Recipe कमेंट करके बताएँ and like subscribe my channel. Thanks for watching.